नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक नए वेडियो में मेरा नाम है आरण और आप देख रहे हैं आपका अपना यूटीब चैनल आरण हिल्फन ट्रिक्स और ये वेडियो है घंगरिया रेलवे स्टेशन का और लागातार जो है मैं इन रूटों की जानकारी आप तक जितना बन का नजारा दिखाएंगे तो दोस्तों यहां पे जो है तीसरे और चौथे नमबर का प्लेटफॉर्म जो है घंगरिया रेलवे स्टेशन पे उस पे जो है काम जो है वह वापिस से तैयार कर दिया है जैसे कि पीछले वीडियो में आपको बताया था कि यहां पे दो नमबर क प्लेटफॉर्म जो है उसकी ढ़लाई का काम जो है वो सुरू कर दिया गया है और यहां पे तीसरे नमबर का चौथे नमबर का प्लेटफॉर्म जो है उन दोनों के बीच में नाले का निर्मान का जो काम है वो भी यहां पे लगभग आधा काम हो चुका है और बांकी का काम जो है वो यहाँ पे अतिसिग्र करने की कुसिस की जा रही है और यहाँ पे देख सकते हैं कि तमाम प्रकार की जो मैसिनरी चीजें हैं जिनके द्वारा यहाँ रेलवे ट्रेक का काम किया जाता है वो सारी चीजें जो है वो उपस्तित हैं, मौजूद हैं और कामों को जो है वो लागातार जो है यहां पे किया जा रहा है और देखिए यहां पे जो है चीजों को मैंने दो दिन पहले भी आपको दिखाया था और उस टाइम जो है यह तीसरे नंबर के प्लेटफरम की तरफ जो उपर का स्रीड है बहुत चड़ा नहीं था लेकिन आज कि इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि सीड जो है वो तीसरे नमबर की प्लेटफॉर्म की तरफ से चर चुका है अब देखिए इधर जहाँ पे नाले का निरमाल नहीं हुआ है तीसरे और चौफे नमबर का प्लेटफॉर्म के बीच में वहाँ पे पानी का जमाव अभी भी दिख रहा है हलांकि बारिस हुई थी और बारिस से यहां पर पानी जम गया है और देख सकते हैं यहां पर ट्रेक्टरों को भी जो है काम पर लगाया गया है और मिट्टी या किसी भी प्रकार की बस्तू की कहीं पर रिक्वाइड है जरूरत है तो यहाँ JCB के द्वारा जो है ट्रेक्टर में भड़ा जाता है सामानों को और फिर वहाँ पे जहाँ पे उन बस्तों की जरुरत है वहाँ तक पहुंचाया जाता है और यह देखे यह लास्ट एंड जो है वो गंगरिया रेलवे स्टेशन का एंड छोर है और यहाँ से मैं आ यहाँ पे अराम फर्मा रहा है और यहाँ पे देखे जो बैटने का व्यास्ता बनाया गया है उसको कंपलीट किया रहा है यहाँ साइट में देख सकते हैं कि पत्त्रों को जो है एक चाली के दौरा जो है एक जगे कर के साइड में कर दिया गया है ताकि वह एक बॉंडरी के रूप में काम कर सके और बारिस वगेरा से जो है यहां की मिट्टी जो है इस्टेशन का वो ढह के नीचे की तरफ नहीं जाए हलांकि यह काम अभी अधूरा है लेकिन लग रहा है कि इसको पूरा किया जाएगा और यहां पे देखिए सेम यहां पे जो है अलग तरीके का जो है यहां पे टाइल्स विछाया जाएगा क्योंकि यहां पे यात्रियों के प्रतिक्छा के लिए बैटने का वेवस्ता बनाया गया है और यह कंप्लेट एक नंबर रेलवे एस्टेशन जो प्लेटफॉर्म है और खुरे नंबर टेखिए स्यौन जो जो चल रहा है और अधर भी काम जो है वह एक नंबर प्लेटफॉर्म पे कर दिया गया है हलांकि अभी plaster बगेरा करना भी बांकी है boundary जो सिर्फ बनाया गया है अभी और जो टर्नल है उस पर भी अभी काम करना जो plaster बगेरा होता है उसको करना भी बांकी है यहाँ देख सकते हैं यह डाग धबे अच्छे नहीं लग रहे हैं यहाँ पर और इनको भी जो है plaster किया जाएगा या फिर tiles जो है यह देखिए यहाँ पर tiles विछाया गया है तो इसी रूप में जो है इन सब पर tiles विछाना जो है अभी बांकी है और जो boundary मैंने बताया आपको तो वो देख सकते हैं कि जो मोख्य द्वार है गुंगरिया railway station का वहाँ से सुरू कर दिया गया है और काफी हद तक